जैहिन बहुत बहुत स्वागत है दखेनी न्यूज पे NPS करमचारियों को प्रती दिन हो रहा है हजारों का नुक्षान प्रती माह NPS एकाउंट में कंट्रिब्यूशन होने के बाद भी बढ़ने के बजाए घट रहा है पैसा financial year 2022-23 के पहले quarter में 22.8% की गिरावट दर्ज की गई तो आप समझ गए होंगे यह वीडियो NPS करमचारियों के लिए dedicated है आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे NPS करमचारियों को कितना तेजी से नुक्सान हो रहा है साथी साथ हम यह भी बताएंगे यदि आप government employee है तो आपको OPS के लिए संगर्स करना क्यूं अतियावस्यक है तो चलिए सबसे पहले आपको NPS से संबंधित यह डाटा दिखाते हैं उसके बाद मुझे यकीन है कि आप आज से ही OPS के लिए अपना संगर्स जारी कर दीजिएगा क्यूंकि यह डाटा काफी भयानक है काफी ड़ाओना है एक NPS करमचारी को यह डाटा काफी ड़ाती है तो हम आपको पिछले तीन महीने का डाटा दिखाएंगे NPS एकाउंट का यह डाटा हमने एक करमचारी से लिया है NPS ट्रांजेक्शन स्टेटमेंट सबसे पहले हम मार्च का देखते हैं यह स्टेटमेंट आपके सामने जो दिख रहा है एक मार्च से 31 मार्च 2022 तक का है और स्टेटमेंट जो है वो 8 अप्रील 2022 को दिया गया है जैसा कि आप जानते हैं जो NPS एकाउंट में करमचारी का कंट्रिब्यूशन होता है वो 10% करमचारी के तरफ से दिया जाता है और 14% सरकार के तरफ से दिया जाता है यानि कि मार्च महीने में करमचारी का जो टोटल डिपोजिट हुआ कंट्रिब्यूशन हुआ NPS एकाउंट में वो इक्यासी सो चोहत्तर रुपए जमा हुआ जिसमें करमचारी के फंड से 346 रुपए कटवती हुई और सरकार इसमें 4768 रुपए एड करके टोटल इक्यासी सो चोहत्तर रुपए डिपोजिट किया अब ये 8 अप्रेल को करमचारी के NPS खाते में कुल जमारासी आप देख सकते हैं यहाँ पे 7,6,722 रुपए है अब एक महीने बाद का डाटा देख लीजे यानि कि पूरा अप्रिल माह के अवधी के लिए करमचारी के NPS एकाउंट मे फिर कुल 1,874 रुपए जमा हुए जी हाँ मार्च में भी 1,874 रुपए जमा हुआ था और अप्रिल माह में भी 1,874 रुपए जमा हुआ और यह स्टेटमेंट 11 मै 2,022 का है जमा होने के बाद टोटल इस करमचारी के एकाउंट में है वो 7,61,416 रुपए है अर्थात मार्च में ये जो टोटल रुपए था वो 7,60,000 के आसपास था और अप्रील महीने में 8,000 से अधिक जमा होने के बाद भी 7,61,000 ही रहा इसको और सरल भासा में समझे आपने अप्रील महीने में 81,74 रुपए जमा किये लेकिन 81,74 के जगह पे आपके एकाउंट में मात्र 6,94 रुपए जमा किया गया आपको सीधे सीधे 74,80 रुपए का नुकसान हुआ और इस अवधी में ये जो NPS एकाउंट में आपका निगेटिब रेट ओफ इंटरेस्ट दिखा रहा है वो है माइनस 11,59 परसेंट यानि कि आपको 11,59 परसेंट का नुकसान हुआ और यह जो नुकसान की अवधी है वो वही पे रुकी नहीं अभी भी लगातार नुकसान चल रहा है जब यह करमचारी 17 मई 2022 को अपना NPS एकाउंट चेक किया तो जो रासी 30 अपरेल 2022 को 7,61,416 रुपे थे वो 17 दिनों में 8,344 रुपे घटके 7,53,72 रुपे हो गये यानि कि 17 दिनों में आपको कुल 83,44 रुपे का नुकसान हुआ जबकि यह एक साधारन करमचारी है और साधारन करमचारी को इतना नुकसान हो रहा है तो अब आप यदि बड़े करमचारी है अधिकारी है तो आपको कितना नुकसान हुआ होगा आप खुद जान सकते हैं आप अपने NPS एकाउंट को चेक जरूर करते रहिए हम देख लेते हैं financial year 2022-23 का first quarter चल रहा है इसमें यदि आप NPS का growth देखिएगा तो यहाँ पता चलेगा minus 22.8 फीसद negative चल रहा है जी हाँ गिरावट है minus 22.8 फीसद का यह जो financial year 2022-23 का पहला quarter ही यह बहुत करमचारियों को पीरा देगी दुख दे रही है क्योंकि करमचारी देख रहा है कि हमारा पैसा घट रहा है दिन प्रति दिन लेकिन वो कुछ कर नहीं सकता है तो यह जो NPS है National Pension System है यह वास्तों में National Pension System है या फिर new pain scheme है pain system है जिसके दुआड़ा करमचारियों को सिर्फ और सिर्फ दुख दर्द दिया जाएगा आप कल्पना कीजिए आपको बुढ़ापे में NPS के भरोसे जब pension मिलना है तो हम अभी भी देख रहे हैं कितने ऐसे करमचारी है जो retire हो रहे हैं उनको pension के रूपने डेर हजार, दो हजार, ढाई हजार, तीन हजार मिल रहा है अब आप कल्पना कीजिए कि जो करमचारी पचास हजार पे retire हो रहा है पचास हजार last salary पा के retire हो रहा है और retirement के बाद उसको pension के रूप में तीन हजार या पाँच हजार मिले तो वो क्या करेगा उसका क्या value रह जाएगी वो कैसे समाज में अपना survive करेगा कैसे गुजारा करेगा ये सोच निये है यदि आप अभी नीन से सोय हुए हैं तो आपका बुरहापा अनिद्रा के रूप में जाएगा आप चैन से जिंदगी गुजार रहे हैं आपका बुरहापा बेचैनी में जाएगा इसलिए आज ही संघर्ष करने का ठानी है और OPS के लिए संघर्ष कीजिए लाश्ट में आप सभी से सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि जो भी संघर्षन OPS के लिए संघर्ष कर रहा है उसका आप सहयोग कीजिए क्यूंकि OPS इतनी जटल समस्या है कि इसका समाधान संघर्षन के माध्यम से ही हो सकता है आप अकेले कुछ नहीं कर सकते है और सभी संघर्षन वाले से मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि आप सभी माननियों के दरवाजे पे जाएए सभी संसद मंत्री संत्री के घर पे जाएए और वहाँ पे आप OPS के मुद्दा को उनको ग्यापन दीजिए और उनको मजबूर कीजिए कि वो संसद में इस मुद्दे को उठाए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें भी मजबूत बनाईए